सावन माहा के तीसरे सोंबार को कावर यात्रियों की धूम देखते ही बन रही थी वहीं इस माहा में शिव भक्तों द्वारा कावर यात्रा का दौर भी जोर शोर से चल रहा है पीथमपुर में अध्योगिक शेत्र के ग्राम सागोर अंतरगत विशाल कावर यात्रा निकाली गई जिसमें युवाओं बच्चों और महिलाओं ने कावर उठा कर शिव जी का अभिशेक किया कावर यात्रा के संयोजक विजय गौड ने बताया कि सावन के तीसरे सोंवार को विशाल कावर यात्रा कायजुन किया गया था कावर ग्राम सागोर से भगवायन परशुराम जी की जनमस्थली जानापाव के लिए रवाना हुई एवं कावर यात्रा का आरम हुआ सुबह जानापाओं से चल कर ये कावर यात्रा सागोर सूरजकुन के लिए रवाना होई कावर यात्रा के रास्ते में कावर यात्रियों के जर्पान फल्यारी वित्रन भी किया गया सागोर से ये जानापाव कुंड से पवित्र जल सागोर सूरज कुंड पर बाबा भुलेनात का अभिशे कर्यात्रा संपन्न होगी